जिनसे उम्मीदें बनाएंगे मज़ार मेरी, वो मेरे कब्र का पत्थर चुरा कर चल दिया। कुछ ऐसी ही बानगी है कुरहनी प्रखंड के नया टोला के लोगों की, जिन्होंने बड़ी ही उम्मीद से अपने जनप्रतिनिधि को चुना था और ये सपने देखे थे कि जब बाढ़ या विपत्ति आएगी तो उनके जनप्रतिनिधि उनके साथ खड़े होंगे। लेकिन आज किस्मत की ऐसी मार पड़ी कि ये कुल 100 परिवार तो बाढ़ में घिर चुके हैं, लेकिन उनके कोई भी जनप्रतिनिधि उनको देखने नहीं आए हैं। अभी कुछ दृश्य है सामने, हम दिखलाना चाहेंगे। इनके घर में पानी जा चुका है, चूल्हे, गैस चूल्हे पानी में डूब चुके हैं और खुद छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो खटिया या चौकी लगा के अपने जीवन को बचा रहे हैं। जहरीले जीव जंतु, सांप और सबसे बड़ी बात कि शौचालय की समस्या। आइए हम बात करते हैं कुछ लोगों से और हम जानना चाहते हैं कि आखिर कितनी समस्या है उन लोगों के। हमारे साथ हैं सोनू जी, जो यहाँ के पैक्स के अध्यक्ष भी हैं। हम जानना चाहेंगे कि आखिर कितनी समस्या है और जनप्रतिनिधियों से इनको कितना सहयोग मिला है। सोनू जी, क्या स्थिति है आपके यहाँ?
यहाँ की स्थिति तो अभी भी बहुत दयनीय चल रहा है। यहाँ जो हम देखे हैं, सवेरे आए हैं, देखे कि बहुत ज़्यादा बाढ़ उढ़ का यहाँ लोग ग्रसित हो गए हुए हैं। और उसके बाद तब हमने सोचा कि यहाँ पे कुछ होना चाहिए। हमारे जो भी अधिकारी लोग हैं, सभी तक यहाँ पे कुछ किए नहीं हैं। उन
यदि दावों की बात करें तो सरकार तमाम दावे करती है कि बाढ़ के पीड़ित लोगों के लिए खाने की व्यवस्था है, राशन का पैकेट बनाया जा रहा है, एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम है, बहुत सारी ढेर सारी घोषणाएं हो रही है और दावे किए जा रहे हैं।
ठीक है।
आपके यहाँ कुरहनी के, खासकर कुरहनी की बात करें तो कुरहनी में कितनी सुविधाएं मिली है और कितना धरातल पर ये दावे हैं?
अभी तो बहुत ऐसे दावे सुन रहे हैं, लेकिन अभी तो यहाँ पर प्राप्त कुछ हुआ नहीं है, मिला कुछ नहीं है। ना।
जमीनी हकीकत कुछ और है।
हाँ, ज़मीनी हकीकत कुछ और है। यहाँ पे राशन किरासन के मामले में भी कमपाई हो रहा है। यहाँ पे डीलर लोग भी कचरा करते हैं, टाइम पे राशन नहीं देते हैं। और सरकार से हम यही उम्मीद करते हैं कि जो भी अनुदान हो, जल्द से जल्द इन लोग के पास पहुँचाया जाए।
क्या उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट से आप, क्या उम्मीद रखते हैं?
वो हम तो जनता मतलब यहाँ पर बाढ़ में फंसे हुए लोग हैं, पंद्रह बीस दिन से लोग फंसे हुए हैं, बगैर अन्न पानी आने जाने का मतलब नाव ताव दुनिया संसार इसको तो नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर एक भी सुविधा नहीं है।
क्या उम्मीद क्या करते हैं, मांग क्या करते हैं सरकार से?
मांग तो वो नाव मतलब यहाँ कुछ दो चार गो टोला में चाहिए, नया टोला में। अवन गमन के यहाँ बंद हुआ है, जने तने सब घेराए घेराए हुए हैं। कुछ राहत पैकेट खाना पीना के व्यवस्था ही होना चाहिए।
लोग बीमार उमार भी है क्या?
केवल कुरहनी का नया टोला ही नहीं, तुर्की से सटा हुआ मनरिया, चोरकरिया, तेलिया, पूर्वी में यदि जाया जाए पूर्वी कुरहनी में तो मनियारी, रतनौली, उससे सटा हुआ सोनवर्षा, सोनवर्वा सोनवर्षा डी, छपकी, केरमा, गरहुआ, मरीचा, तमाम जो गांव हैं, तमाम पंचायतें हैं, उनचालीस में से मोटा मोटी तीस पंचायत पूर्ण रूपेण बाढ़ से ग्रसित हो चुका है। लेकिन अभी भी ज़मीन पे कुरहनी में कम से कम किसी भी समस्या का कोई समाधान नहीं हुआ है। सरकारी दावे हवा हवाई हैं। मुकुल कुमार, ग्राउंड जीरो से।